हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है टैलेंट रिपर की फोर्थ एपिसोड में। तो चलिए जानते हैं इस एपिसोड की कहानी को बिना किसी देरी के। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि सान सान को लगता है कि चुमो के पास भी वो खास एबिलिटी है जिससे डुअल टैलेंट एक साथ हो सकते हैं। अब वो कितनी सही थी कि या कितनी गलत, ये तुम लोग जानो। जिसके बाद हम लोग अकेडमी को देखते हैं जहाँ पे ट्रायल के रिजल्ट बताए जा रहे थे और जहाँ पे जीवी ने फर्स्ट प्लेस हासिल किया था। इसीलिए लू यांग के जितने भी स्टूडेंट थे वो सभी काफी खुश थे और सभी के सभी जीवी की तारीफ कर रहे थे कि जीवी हमारी एकेडमी की टॉप स्टूडेंट है। डीन जीवी को अपने पास बुलाता है और उससे कहता है कि मैं तुम्हें पर्सनली सिखाऊंगा कि तुम्हें कैसे ट्रेनिंग करनी है। लेकिन जीवी अपने मन के अंदर सोचती है कि जो गुआंग के बैग की वजह से मुझे फर्स्ट प्लेस तो मिल गया, लेकिन मुझे उस आदमी के बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं मिली जो उस टाइम पे आया था। और दोस्तों जीवी की दोस्त डोजिंग ने भी चुमो के बारे में कुछ भी नहीं बताया था और जीवी को इस बात के ऊपर भी पूरा यकीन नहीं था कि वो आदमी कहीं चुमो तो नहीं था। इसके बाद हम लोग उस सिटी के बाहर एक छोड़ी गई सिटी को देखते हैं जहाँ पे हम लोग चुमो को प्रैक्टिस करते हुए देखते हैं और चुमो अपने तीनों एट्रीब्यूट्स का एक साथ इस्तेमाल करके वहाँ पे कॉम्बिनेशन अटैक कर रहा था। और हम लोग देखते हैं कि चुमो वहाँ पे बड़े बड़े कीड़ों को अपनी फ्रोजन ब्लेड के साथ अटैक करके मार रहा था। तभी चुमो के ऊपर एक बड़ा सा कीड़ा एक हमले में अटैक करता है, लेकिन चुमो अपने घोस्ट स्टेप का इस्तेमाल करके उसे बड़ी आराम से डॉज कर लेता है। जिसके बाद चुमो फिर से अपने कॉम्बिनेशन अटैक का इस्तेमाल करता है और उस कीड़े को नीचे से जमा देता है। जिसके बाद वो अपनी विंड ब्लेड का इस्तेमाल करता है और उस कीड़े को बीच से काट देता है। और चुमो के अटैक्स इतने ज्यादा शक्तिशाली हो गए थे कि वो दीवारों को काट के पार निकल जाते हैं। चुमो अपने मन में सोचता है कि अलग अलग तरह के एट्रीब्यूट्स को एक ही साथ मिला के मैं अपने एनिमी को एक ही स्ट्राइक में मार सकता हूँ और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर मैं अभी जुगुआंग से मिला होता तो मैं उसे एक ही स्ट्राइक में मार देता। इसी वजह से मुझे लगता है कि मैं अपने शॉर्ट मास्टरशिप को मास्टर लेवल पे समझ सकता हूँ, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे हमेशा ऐसा महसूस होता है कि कभी-कभी थोड़ी सी एनर्जी बच जाती है जिसका मैं इस्तेमाल ही नहीं कर पा रहा हूँ। कहीं इसकी वजह ये तो नहीं है कि मैंने अपनी बॉडी को सही से ट्रेन नहीं किया है और मेरी बॉडी अभी तक सही से ट्रैम्पर्ड नहीं हुई है। हालांकि मेरा मार्शल आर्टिस्ट रियलम वो तो इम्प्रूव हो गया है, लेकिन जैसा कि उस बुक में लिखा था कि मुझे अपनी बॉडी को फोर्स करके अपने ब्लड को रिफाइन और की को इकट्ठा करके युवान पावर बॉडी की थर्ड स्टेज तक अभी तक नहीं पहुंच पाया हूँ। इसीलिए मेरी अगली training yuan power body technique होगी और कुछ भी नहीं। इसके बाद चुमो इसी तरह से कई दिनों तक प्रैक्टिस करता रहता है और करीब आधे महीने बाद उसे अचानक से अपनी बॉडी में दर्द महसूस होने लगता है। चुमो को ऐसा एहसास होता है कि जैसे उसकी बॉडी जलने लगी हो। चुमो कहता है युवान पावर बॉडी मेथड का इस्तेमाल करने के बाद मेरी फिजिकल स्ट्रेंथ पांच गुना ज्यादा बढ़ गई है और अगर इसी तरह से मैं प्रैक्टिस करता रहा तो अगले तीन सालों के अंदर मैं बिल्कुल आराम से मार्शल मास्टर रियलम के अंदर जा सकता हूँ। चुमो कहता है लेकिन ये फिर भी काफी स्लो है, लेकिन अब मैं बिना किसी दिक्कत के वापस जा सकता हूँ। और अभी तक जाओ चंग ने यह नोटिस कर लिया होगा कि मैं आधे महीने से अपने घर से बाहर हूँ। हालांकि जाओ फैमिली लुयांग बेस के अंदर काफी टाइम से है और उनके पास कई सारे एक्सपर्ट होंगे, इसीलिए मुझे किसी भी कीमत पे और ज्यादा ताकतवर होना पड़ेगा। जिसके बाद हम लोग जाओ फैमिली के विला को देखते हैं। एक सर्वेंट जाओ चंग को बताता है कि हमें पता चल गया है कि चुमो कहाँ पे है। जाओ चंग पूछता है कि वो कहाँ पे है, तो सर्वेंट उसे बताता है कि वो सिटी के बाहर है और करीब आधे महीने से वहीं पर रह के प्रैक्टिस कर रहा है और वो जब भी वापस आएगा तो हमें पता चल जाएगा। जाओ चंग कहते हैं कि वो काफी समझदार बच्चा है। के नाइन ने पहले ही बताया था कि वो हमारी फैमिली को अवॉइड कर रहा है क्योंकि उसे पता है कि हमने उसके ऊपर नजरें गड़ाई हुई हैं, इसीलिए मुझे पूरा यकीन है कि उसे जाओकी से वो ट्रेजर मिल गया होगा और वो सारी रात जाके अपनी कल्टीवेशन की प्रैक्टिस कर रहा है और खुद की रक्षा करने के लिए, ताकि जब हम लोग उसे पकड़ने जाए तो वो पहले ही हवा में गायब हो जाए। जाओ चेंग अपने सर्वेंट से कहता है कि उसके ऊपर नजरें बनाए रखो और वो जैसे ही वापस आए तो मुझे बता देना और मैं पर्सनली खुद एक्शन लूंगा और उसे जान से मार दूंगा। हम लोग चुमो को उसके घर पे देखते हैं जहाँ पे चुमो जेड अलायंस जाने के बारे में सोच रहा था। दरअसल सान सान ने चुमो को बताया था कि जेड अलायंस ने एक बिल्डिंग बनाई है जहाँ पे नए लोग जो कि ज्वाइन हुए हैं वो प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपनी कल्टीवेशन स्पीड को काफी तेज तक बढ़ा सकते हैं, इसीलिए चुमो फ्री में जाके वहाँ पे प्रैक्टिस कर सकता है। और दरअसल चुमो ने अभी जो अपनी प्रैक्टिस की थी की गैदरिंग इकट्ठा करने की वजह से चुमो अभी जंगलों में जाके प्रैक्टिस नहीं कर सकता है, इसीलिए वहाँ पे जाना ही ज्यादा सही रहेगा और सेफ्टी बनी रहेगी। तभी वहाँ पे जीवी आती है। चुमो उसे कहता है कि तुम वापस आ गई। जीवी उसे पूछती है क्या तुम कहीं पे बाहर जा रहे हो? चुमो उसे बताता है कि हाँ, मैं किसी काम से बाहर जा रहा हूँ, लेकिन चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं सिटी के अंदर ही रहूंगा, इसीलिए सेफ रहूंगा। फिर चुमो वहां से जाते हुए कहता है कि मैंने सुना है कि तुम्हें ट्रायल के दौरान चोट लग गई थी, इसीलिए दो तीन दिनों तक घर पर ही रहो और आराम करो, और तुम्हें फर्स्ट प्राइज मिला है तो उसके लिए बधाई हो। जीवी अपने मन के अंदर सोचती है इसका रिएक्शन काफी नॉर्मल है, क्या ये सच में वही चूमू है जिसके बारे में जानती थी। फिर हम लोग चूमो को जेड अलायंस के अंदर प्रैक्टिस करते हुए देखते हैं, जहां पे चुमो अपने आइस मैजिक के ऊपर पूरी तरीके से प्रैक्टिस कर रहा था, लेकिन इसके बावजूद उसे कुछ ऐसा ऐसा महसूस होता है कि कुछ छूट रहा है, जबकि चुमो ने आइस के ऊपर पूरा कंट्रोल कर लिया था। जिसके बाद चुमो इसी तरह से कई तरह के अटैक्स और कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल करता है, लेकिन इसके बावजूद उसे कुछ छूटा छूटा सा एहसास होता है और तब कहीं जाके चुमो को समझ में आ जाता है कि वो गलती कहाँ पे कर रहा था। दरअसल चुमो अभी तक अपने तलवार को चलाने के कई सारे तरीके ढूंढ रहा था, लेकिन जब भी एक तलवारबाज अपनी तलवार को उठाता है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि उसके सामने क्या बाधाएं आती हैं, वो बिना किसी हिचकिचाहट के अपनी तलवार को चलाता है और अपने एनिमी को काट डालता है, और इसी को ही वाइल्डनेस कहते हैं। अपने दिमाग में जो भी डिफेंस है उसे छोड़ दो और सिर्फ एक ही स्ट्राइक के ऊपर फोकस करो और कुछ भी नहीं। हजार ब्लेड्स को एक ब्लेड्स में बदल दो।
एक ब्लेड भी उतना असर डालती है जितना कि हजार डालती हैं। अपने दिमाग में बस एक ही लक्ष्य रखो और वो है तुम्हारे दुश्मन की मौत। एक हजार ब्लेड्स में से सिर्फ एक ही ब्लेड ताकतवर होती है। चुमो इसी बात को फॉलो करता है और वो सामने की तरफ एक स्लैश मारता है और चुमो इसी तरह से अपने आप को स्वॉर्ड मास्टरशिप में मास्टरी हासिल कर लेता है। थोड़े टाइम बाद जब चुमो बिल्डिंग से बाहर निकलता है तो जो वॉरियर आसपास खड़े थे वो कहते हैं ये अजीब बात है, मुझे अभी ऐसा एहसास हुआ जैसे कि भूकंप आया हो और ये बिल्डिंग हिल रही थी। इसके बाद कुछ ही देर में वो बिल्डिंग खड़खड़ाते हुए नीचे गिर जाती है, जिससे सभी लोग वहाँ पे भागते हुए आते हैं और कहते हैं कि क्या हो गया, क्या हो गया। और जितने भी वॉरियर्स वहाँ पे थे वो सभी चुमो को चारों तरफ से घेर लेते हैं, क्योंकि चुमो के बाहर निकलने के बाद ही बिल्डिंग नीचे गिर गई थी। सान सान भी वहाँ पे भागते हुए आती है और वो चुमो से कहती है कि आपने स्वॉर्ड मास्टरशिप के रियलम को मास्टर कर लिया है। सान सान अपने मन के अंदर सोचती है कि वो विशाल ताकत जरूर तलवार से निकली होगी, लेकिन चुमो अभी बीस साल का भी नहीं है, लेकिन इसके बावजूद वो इस तरह की प्रैक्टिस वाली स्किल्स को प्रैक्टिस कर सकता है। ये सच में एक जीनियस है। लेकिन चुमो को स्वॉर्ड मास्टरशिप रियलम के बारे में नहीं पता था, इसीलिए वो सान सान से इसके बारे में पूछता है। सान सान अपने मन के अंदर सोचती है ये ऑर्डिनरी पर्सन की तरह अकेडमी में पढ़ रहा था, इसने कभी भी स्वॉर्ड मास्टरशिप के बारे में नहीं सुना होगा और इसने ये अपने आप ही सीखा है, इसीलिए ये किसी जीनियस से कम नहीं है। ये उससे कई गुना ज्यादा ताकतवर निकला जितना मैंने सोचा था। इसे जरूर जेड अलायंस के अंदर ज्वाइन होना पड़ेगा। सान सान बताती है कोई ऐसा जिसके पास स्वॉर्ड या फिर सेबर चलाने का टैलेंट होता है, फिर वो चाहे लड़का हो या लड़की, वो खुद के रिलेवेंट रियलम के अंदर कल्टीवेट कर सकता है, जैसे कि स्वॉर्ड मास्टरशिप। और जितना मुझे पता है इसके तीन रियलम होते हैं। इसका पहला रियलम होता है रियलम ऑफ लाइट ब्लेड, जिसमें ब्लेड के पास लाइट होती है और वो खतरनाक किलिंग इंटेंट से भरी होती है जब भी तलवार को उठाया जाता है। दूसरा रियलम होता है स्वॉर्ड पावर का, जहाँ पे स्वॉर्ड के पास शैडो होती है और बिल्कुल वो आसमान की तरह चलती है जिसको रोक पाना नामुमकिन होता है। और तीसरा रियलम होता है स्वॉर्ड इंटेंशन, और जब भी तलवार को चलाया जाता है तब उसके अंदर खतरनाक ऑरा भर जाता है जिसको रोक पाना बिल्कुल असंभव होता है और कोई नॉर्मल तलवार उसे रोक भी नहीं पाएगी। चुमो सान सान को ये सब बताने के लिए शुक्रिया कहता है और वो अपने मन के अंदर सोचता है जिसका मतलब है कि मैं अपने ब्लेड लाइट रियलम के अंदर हूँ, क्योंकि मैंने थोड़े ही टाइम में इसे एडवांस कर लिया था, इसीलिए मैं आगे की चीजों को भी आसानी से सीख सकता हूँ। इसके बाद चुमो सान सान से माफी मांगता है क्योंकि उसने प्रैक्टिस के चलते पूरी बिल्डिंग को ही डिस्ट्रॉय कर दिया। सान सान उससे कहते हैं कि कोई बात नहीं है, अगर हम तुम्हारी मदद ही करते हैं तुम्हारी स्वॉर्ड स्किल को पहचानने में तो इसमें कौन सी बुराई है। जिसके बाद चुमो सान सान से विदाई लेता है और वहां से निकल जाता है। और जब चुमो घर वापस जा रहा था तब उसके ऊपर जाओ चेंग के लोगों ने नजर रखी हुई थी। इसके बारे में उसे भी पता चल जाता है और वो अचानक से उन दोनों के पीछे आ जाता है, जिसमें से वो पहले बंदे के ऊपर गले से पकड़ लेता है और दूसरे बंदे के ऊपर तलवार रख देता है और उनसे घूरते हुए पूछता है कि तुम्हें यहाँ पे किसने भेजा है, सब कुछ सही सही बता दो। वो दोनों चुमो को बता देते हैं कि वो दोनों जाओ चेंग के आदमी हैं। चुमो अपने मन के अंदर सोचता है कि शायद मुझे इससे पीछा छुड़ा ही लेना चाहिए, नहीं तो इससे जीवी भी खतरे में आ सकती है और शायद इस मौके का फायदा भी उठाना चाहिए एक्चुअल कॉम्बैट की प्रैक्टिस करने के लिए।
जिसके बाद हम लोग जाओ फैमिली के मेंशन को देखते हैं और हम लोग दो गार्ड्स को देखते हैं जो कि बातें करते हुए जा रहे थे। तभी उनमें से किसी एक गार्ड के ऊपर कोई हमला करता है और उसे मार देता है। वो गार्ड पीछे मुड़ के पूछता है कि कौन है वहाँ पे, तो तभी वहाँ पे चूमो निकलता है और वो दूसरे गार्ड को भी मार देता है। जिसके बाद एक गार्ड ये सारी आवाजें सुन के जब बाहर आता है तब वो देखता है कि किसी ने पहले ही सारे गार्ड्स को मार दिया है। तभी चुमो उसके भी सामने आता है और उसे भी मार देता है। फिर हम लोग जाओचेंग को देखते हैं जो कि अपने कमरे में बैठा हुआ था, तो उसे बाहर से कुछ चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है और जब वो बाहर जाके देखता है तब वो काफी हैरान हो जाता है क्योंकि किसी ने पहले ही उसके सारे गार्ड्स को मौत की नींद सुला दिया था। इसके बाद साओचेंग की नजर सामने किसी बंदे के ऊपर पड़ती है और वो उसे पूछता है कि तुम कौन हो। चुमो पीछे मुड़ के कहता है क्या तुम ही जाओचेंग हो और क्या तुम्हें इतना भी नहीं पता है कि तुम जिस बंदे को मारना चाहते हो वो तुम्हारे सामने खड़ा है। जाओचेंग उसे कहता है तो तुम ही चुमो हो जिसने एक महीने पहले के नाइन को मारा था, लेकिन मैंने वो बॉडी देखी थी, तब तो तुम सिर्फ मार्शल आर्ट्स रियलम के अंदर ही गए थे, तो फिर तुम मेरे इतने सारे आदमियों को कैसे मार सकते हो। जिससे जाओचेंग समझ जाता है कि चुमो ने पहले ही एक हजार साल पुराने स्पिरिट एसेंस को साफ कर दिया है, जिससे जाओचेंग को काफी गुस्सा आता है और वो अपने टैलेंट का इस्तेमाल करते हुए वहाँ पे एनर्जी की कई सारी स्वॉर्ड्स बना लेता है और उनके साथ चुमो के ऊपर हमला करता है। चुमो जाओचेंग की युवान पावर को देख के अपने मन में सोचता है काबिले तारीफ, क्या कमाल की युवान पावर है, इसमें कोई शक नहीं है कि जाओचेंग को मार्शल आर्ट रियलम का सबसे ताकतवर आदमी कहा जाए। अपनी युवान पावर का इस्तेमाल करके शॉट को इतनी दूर तक ले जाना और उनसे अटैक करवाना कोई बच्चों का खेल नहीं है। लेकिन इसके बाद चुमो अपना पैर जमीन के ऊपर मारता है और वो भी अपने युवान पावर का इस्तेमाल करता है, जिससे चुमो के आसपास युवान पावर का बना हुआ एक सर्कल आ जाता है और जाओचेंग की जितनी भी शॉट्स थी वो सभी उसी से टकरा के वहीं पे रुक जाती हैं। जुआचेंग चुमो के ऊपर अटैक करते हुए कहता है मैंने सोचा नहीं था कि ये लड़का इतने जल्दी अपने युवान पावर को कंट्रोल करना सीख जाएगा, लेकिन इसके बावजूद मेरे पास यही मौका है क्योंकि मेरे अटैक को रोकने की वजह से इसे काफी ज्यादा एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी। जिसके बाद जॉन चेंग चुमो के ऊपर अपनी शॉट से अटैक करता है, लेकिन चुमो घोस्ट स्टेप का इस्तेमाल करके जोंग चेंग के पीछे आ जाता है और उसके ऊपर शॉट से अटैक करता है। लेकिन जोंग चेंग भी कुछ कम नहीं था और वो अपनी शॉट का इस्तेमाल करके चुमो के अटैक को ब्लॉक कर लेता है। जिसके बाद चुमो इसी तरह से जोंग चेंग के ऊपर हमले करते रहता है। जोंग चेंग अपने मन में सोचता है कि ये बच्चा युवान को कंट्रोल करने में कम नहीं है, लेकिन जोंग चेंग दो कदम पीछे हटता है और दीवार में किसी बटन को दबाता है, जिससे चुमो के बगल में एक धमाका होता है और चुमो दीवार को तोड़ते हुए जाके बाहर गिरता है। इस धमाके की वजह से चुमो काफी हद तक घायल हो चुका था और वो लड़ने की कगार पे नहीं था। तभी वहाँ पे जाओचेंग आता है जो कि चुमो से कहता है भले ही तुमने सीक्रेट ट्रेजर का इस्तेमाल करके अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ा लिया होगा, लेकिन तुम अभी भी नौसिखिए हो, ये मेरा इलाका है। क्या तुमने एक भी बार नहीं सोचा कि मेरे पास यहाँ पे छुपे हुए खुफिया ट्रम्प कार्ड होंगे और क्या मैं उनका इस्तेमाल नहीं करूंगा? तुमने जो सीक्रेट ट्रेजर को अपने अंदर एब्जॉर्ब किया है, मैं तुम्हारी सारी हड्डियां बाहर निकालूंगा और तुम्हारी हड्डियों से मैं उस सीक्रेट ट्रेजर को फिर से एब्जॉर्ब करूंगा।
जिसके बाद जाओचेंग अपनी युवान पावर का इस्तेमाल करके वहाँ पे स्वॉर्ड बना लेता है और चुमो से कहता है कि हेल जाना और मेरे बेटे से माफी मांगना। लेकिन चुमो हमला होने से पहले ही घोस्ट स्टेप्स का इस्तेमाल करता है और जल्दी से वहाँ से हट जाता है। चुमो की स्पीड देख के तो जाओचेंग भी काफी हैरान हो गया था। इसके बाद चुमो अपने हाथों में लाइटनिंग को रिलीज करता है और जाओचेंग के चेहरे के ऊपर पाम अटैक करता है, जिससे जाओचेंग ऊपर हवा में उड़ जाता है और तभी चुमो फिर से घोस्ट स्टेप्स का इस्तेमाल करता है और उसके बगल में चला जाता है और जाओचेंग के ऊपर अपनी थंडर ब्लेड से अटैक करता है, जिससे वहां पे एक तगड़ा धमाका होता है और जाओचेंग बुरी तरीके से घायल हो जाता है। लेकिन जाओचेंग इस अटैक से बौखला गया था, जिसके बाद वो अपनी एक्सप्लोजिव पावर का इस्तेमाल करते हुए चुमो से कहता है कि मैं तुम्हें बताता हूँ कि लुयांग बेस के मार्शल आर्ट मास्टर्स भी मुझसे पंगा लेने से क्यों डरते हैं। जिसके बाद जाओचेंग वहां पे अपनी सीक्रेट टेक्निक इसका स्प्लिटिंग ब्लेड टेन थाउजेंड ब्लेड्स का इस्तेमाल करते हैं, जिससे आसमान में युवान पावर से बनी हुई दस हजार ब्लेड्स बन जाती हैं। लेकिन चुमो अपने मन के अंदर सोचता है कि यही सही मौका है कि मेरी करंट स्ट्रेंथ कितनी ज्यादा है ये देखने का। जाओचेंग अपने मन के अंदर सोचता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि ये कहाँ भी जाए, लेकिन ये मेरे ब्लेड से बच नहीं सकता है। भले ही चाहे ये मार्शल आर्ट आर्टिस्ट के रियलम के अंदर क्यों ना चला जाए और ब्रेक थ्रू कर ले, लेकिन इसके बावजूद ये चोट लगने से नहीं बच सकता है। किसी भी कीमत पे ये मेरे हाथों यहीं पे मारा जाएगा। लेकिन हम लोग चुमो को देखते हैं जो कि स्वॉर्ड मास्टर आर्ट्स रियलम की टेक्निक को इस्तेमाल करने वाला था, जिसको देख के जाओचेंग भी काफी घबरा जाता है। जिसके बाद अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि चुमो जाओचेंग के आर पार निकल गया था और उसने जाओचेंग के ऊपर अनगिनत बार स्लैशेस मारे थे। जिसके बाद चुमो इसी तरह से जाओचेंग के टुकड़े टुकड़े कर देता है और जाओचेंग वहीं पे मारा जाता है। और हमें बताया जाता है कि चुमो ने एक ही रात में जाओ फैमिली को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दिया। जिसके बाद अगली सुबह हम लोग देखते हैं कि वहां पे लुयंग बेस की इन्फोर्समेंट टीम आती है, जो कि सारी चीजों को जायजा लेने के बाद कहते हैं कि सभी लोगों को एक ही स्लैश से मारा गया है। इसमें से बड़ा ऑफिसर कहता है कि जिसने भी इन लोगों को मारा है वो सच में कमाल का स्वॉर्ड्समैन होगा, इसीलिए हम लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करनी होगी और हायर अप्स को इसके बारे में बताना होगा। अगले सीन में हम लोग रात को चोमो को देखते हैं, जिसने जाओचेंग को लूट लिया था और सारे सामान को गिन रहा था कि उसे क्या क्या मिला है। इसके बाद चुमो हंसते हुए कहता है कि जाओचेंग ने दस सालों में जितना भी सामान इकट्ठा किया है अब वो सभी मेरा होगा और मैं अपने कल्टीवेशन को और ज्यादा बढ़ाऊंगा, जिससे मैं जल्दी से जल्दी मार्शल आर्ट रियलम में मास्टर कर सकूं। तभी चुमो की नजर उस अंडे के ऊपर पड़ती है जो कि छोटी लड़की ने उसे रिवॉर्ड के तौर पे दिया था। चुमो कहता है कि मैं तो इसके बारे में भूल ही गया था। ऐसा कहा जाता है कि बीस्ट का अंडा तीन सालों के अंदर फूट जाता है, लेकिन ये अभी तक फूटा नहीं है, तो मुझे लगता है कि ये कम से कम दस सालों के अंदर भी नहीं फूटेगा। तभी चुमो को आइडिया आता है कि अगर वो अपने खून का इस्तेमाल करता है तो फिर अंडा उसे अपना ओनर मान लेगा। जिसके बाद चुमो बिल्कुल ऐसा ही करता है और उसके ऊपर अपना खून डालता है। जिसके बाद वो अपने हाथ से उसे गर्मी देके फोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन इतना सब करने के बावजूद वो अंडा फूटने का नाम ही नहीं लेता है। तो फिर चुमो गुस्सा होकर उसके ऊपर अपनी इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल करता है, लेकिन इसके बावजूद वो अंडा फूटता ही नहीं है, जिससे चुमो हार मान के खुद ही सो जाता है। जिसके बाद चुमो कहता है कि ऐसा लगता है कि ये अंडा मेरे हाथों में नहीं है, लेकिन चलो इसे गोली मारो। सबसे पहले हम लोग स्पिरिट फ्रूट के बारे में सोचते हैं जिसको मैं दाउसो माउंटेन से लेके आया था। जिसके बाद हम लोगों को बताया जाता है कि स्पिरिट फ्रूट एक ऐसा फ्रूट है जिसको खाने के बाद लोग अपने टैलेंट्स को और ज़्यादा इन्हेंस कर सकते हैं, यानी कि डायरेक्ट एट्रीब्यूट की पावर बढ़ेगी। और इसी के साथ ही ये एपिसोड यहीं पे ख़त्म होता है।